Hello friends, Healthy Sports Academy के चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम जानेंगे basketball ground measurements. अभी तक अगर आपने इस चैनल को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत जाके लाइक और सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। basketball का ग्राउंड measurement होता है आउटर बाउंड्री का 28 बाय 15 मीटर। जो लेंथ इसका होता है वो होता है 28 मीटर, जिसे हम साइडलाइंस कहते हैं। जो बेसलाइन होती है इसका विड्थ वो होता है 15 मीटर, उसे बेसलाइन या एंड लाइन कहा जाता है। basketball court में एक फ्रंट कोर्ट होता है और एक बैक कोर्ट होता है। यहाँ दो थ्री पॉइंट सर्कल्स होते हैं जो रिंग के एग्जैक्ट सेंटर से 6.75 मीटर के आर्क डालने से बनते हैं। basketball court का सेंटर सर्कल का डायमीटर होता है 3.6 मीटर और रेडियस होता है 1.8 मीटर। यहाँ पे एक नो चार्ज सेमी सर्कल होता है जो 1.25 मीटर के आर्क से बनता है। जो फ्री थ्रो एरिया होता है वो 4.9 बाय 5.8 का रेक्टेंगल से बनाया जाता है। basketball court में centre circle, restricted area, throw in lines, three point circle, team bench area, neutral zone, side lines, base lines, end lines, direction of play जैसे अलग-अलग टर्म्स हम आगे अगले वीडियो में जानेंगे। तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। बाय।